Hello friend, welcome to my kitchen. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ मसाला आलू पूरी की रेसिपी, जिसे आप ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं या तो फिर आप बच्चे को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होगा। चलिए शुरू करती हूँ इसे बनाना। आलू पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर दो कटोरी आटा ली हो, ये गेहूँ का आटा है। इसमें हम थोड़ी सी नमक डालेंगे और आधा कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने इसमें सूजी ऐड की हूँ। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अब यहाँ पर मैं ग्रेट करते हुए दो बॉयल आलू को डालूँगी। ग्रेट करते हुए इसीलिए डाल रही हूँ ताकि अगर हम मैश करते हुए आलू को डालें तो थोड़ा सा बड़ा या छोटा पीसेस रह जाता है, तब पूरी फुली फुली बनती नहीं है। इसीलिए मैं यहाँ पर ग्रेट करके आलू को ऐड करूँगी। यहाँ पर टोटल मैं दो आलू ग्रेट करके डालूँगी। और ध्यान दीजिएगा कि बॉयल आलू ही ऐड कीजिएगा, कच्चा आलू का ऐड मत कीजिएगा। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डालूँगी, एक चम्मच साबुत जीरा। कश्मीरी लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं आप, इससे थोड़ा सा कलर अच्छा आएगा इसलिए मैं ऐड करी हूँ और ये तीखा भी नहीं होता है। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अदरक का पेस्ट। आप चाहे तो इसमें अदरक को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी फ्रेश धनिया का पत्ते डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे कटा हुआ। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को टोटल आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी रिफाइंड तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद थोड़ी थोड़ी पानी डालेंगे और इसका एक डो लगा लेंगे। हमें डो ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है, नॉर्मल जैसे रोटी के लिए हम लोग आटा लगाते हैं ऐसे ही हमें आटा को लगाना है। थोड़ी सी ऑयल डालूँगी इसमें और इसे एक बार मसल लेते हैं अच्छी तरह से। अब कवर लगाकर थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए रख देते हैं आटे को। यहाँ पर मैं एक चकलन और एक बेलन ली हूँ। अब थोड़ी सी लोई ले लेंगे और इसे बेल लेंगे। यहाँ पर मैं थोड़ी सी सूखी आटा ली हूँ। अब बेल लेते हैं। पूरी छोटे बड़े जिस साइड साइज़ को आपको पसंद आता है उस साइज़ पे आप बना सकते हैं। देखिए ऑयल भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब गैस का फ्लेम हाई रखकर पूरी को हम तल लेंगे। ऊपर से गरम गरम तेल डालेंगे ताकि पूरी अच्छी तरह से फूल जाए। देखिए पूरी कितना फूली फूली बनी है। अब दूसरे साइड भी पलट देते हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे। आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा और मेरी तरीकों से एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Thank you.